हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Wisdom Master चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि सीटेट से रिलेटेड हर अपडेट, हर क्लास आपको टाइम पर मिले। दोस्तों देखिए, यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम लोग 3 फरवरी 2023 को जो सीटेट का एग्जाम हुआ था उसमें हिंदी के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उन सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और इससे पहले की वीडियो अगर आपने देखी होगी तो 2 फरवरी तक जो है हम लोग जितने भी क्वेश्चन थे सारे शिफ्टों के सॉल्व कर चुके हैं। तो जो लोग नहीं देखे हैं, प्लेलिस्ट में आपको सीरियल वाइज सारी वीडियो मिल जाएगी, उसे ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आज का पहला क्वेश्चन आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, स्टार्ट करते हैं। कक्षा में प्रस्तुतिकरण के दौरान विद्यार्थी एक एक करके अपनी राय दे रहे हैं। भाषा अध्यापक होने के नाते आप किस आधार पर उनका आकलन करेंगे? इसमें से किस आधार पर आप जो है उनका आकलन करेंगे? फर्स्ट दिया गया है भाषा में प्रवाह, सेकंड है विषय वस्तु में निपुणता, थर्ड है विभिन्न लेखकों के कथन, फोर्थ है प्रस्तुतिकरण। तो दोस्तों देखिए, भाषा में प्रवाह जो है इसके आधार पर कर सकते हैं। सेकंड दिया गया है विषय वस्तु में निपुणता, इस पर भी कर सकते हैं। विभिन्न लेखकों के कथन ये नहीं होगा। फोर्थ है प्रस्तुतिकरण शैली। तो फर्स्ट सेकंड फोर्थ किस ऑप्शन में आप देख पा रहे होंगे, ऑप्शन डी में दिया गया है फर्स्ट सेकंड फोर्थ, तो ये ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी पारस्परिक शिक्षण की प्रक्रियाएं हैं? इसमें से पूछा गया है कि कौन सी पारस्परिक शिक्षण की प्रक्रियाएं हैं, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए दिया गया है अनुमान, प्रश्न करना, स्पष्ट करना और सारांशीकरण। बी दिया गया है मान लेना, चर्चा करना, नोट करना और सारांशीकरण। सी है कल्पना करना, प्रस्तुतिकरण, प्रश्न करना और सारांशीकरण। डी है विचार करना, अभिव्यक्त करना, मॉनिटरिंग करना और सारांशीकरण। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो अनुमान, प्रश्न करना, स्पष्ट करना और सारांशीकरण। ऑप्शन ए जो है यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। संप्रेषणात्मक गतिविधि के शुरुआती चरण अध्यापिका विद्यार्थियों को जहां भी आवश्यकता हो मदद दे रही है और धीरे धीरे विद्यार्थियों पर उत्तरदायित्व डाल रही है। यहाँ अध्यापिका क्या कर रही है? ऑप्शन ए दिया गया है विद्यार्थियों को दिशा संकेत दे रही है, बी दिया गया है विद्यार्थियों को मदद दे रही है, सी है विद्यार्थियों को पुनर्बलन दे रही है, डी है विद्यार्थियों को निर्देश दे रही है। यहाँ पे जैसा कि क्वेश्चन में दिया गया है कि संप्रेषणात्मक गतिविधि के शुरुआती चरण अध्यापिका विद्यार्थियों को जहां भी आवश्यकता हो मदद दे रही है और धीरे धीरे विद्यार्थियों पर उत्तरदायित्व डाल रही है। यहाँ अध्यापिका क्या कर रही है? तो दोस्तों विद्यार्थियों को मदद दे रही है। ऑप्शन बी जो है ये करेक्ट आंसर होगा, अध्यापिका जो है वो विद्यार्थियों को मदद दे रही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भाषा की कक्षा में विद्यार्थी अध्यापिका की उपस्थिति में एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया कर अंग्रेजी भाषा में एक दूसरे की पसंद नापसंद जान रहे हैं। अंतःक्रिया के दौरान जब भी और जहां भी आवश्यकता हो अध्यापिका विद्यार्थियों को आवश्यक संकेत मदद के रूप में दे रही है। यहाँ समस्त शिक्षण अधिगम प्रक्रिया अधिगम के किस सिद्धांत को प्रतिबिंबित कर रही है? ऑप्शन ए दिया गया है व्यवहारवाद, बी है संज्ञानात्मक संकेत, सी है अंतःक्रियात्मक, डी है सामाजिक सांस्कृतिक। तो इसमें जो पूछा गया है यहाँ समस्त शिक्षण अधिगम प्रक्रिया अधिगम के किस सिद्धांत को प्रतिबिंबित कर रही है? तो दोस्तों ये होगा अंतःक्रियात्मक। ऑप्शन सी जो है ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फर्स्ट दिया गया है श्रव्य एवं लिखित सामग्री के संरचनात्मक और व्याकरणिक तत्वों का प्रत्यक्ष अध्यापन। सेकंड दिया गया है श्रव्य और लिखित सामग्री को विद्यार्थियों के प्रयोग हेतु सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भों से जोड़ना। थर्ड दिया है कार्य की इस प्रकार से अभिकल्पना करना जो समूचे के संदर्भ में कौशलों के विकास पर केंद्रित हों। निम्नलिखित में से कौन सा ऊपर बताए गए सिद्धांत पर आधारित है, ये आपको बताना है। इसमें से बताना है कि कौन सा ऊपर बताए गए सिद्धांत पर आधारित है। तो इसमें ऑप्शन में दिया गया है सामग्री आधारित निर्देश, बी है प्राकृतिक उपागम, सी है मौन तरीका, डी है कार्य आधारित भाषा शिक्षण। ये दोस्तों देखिए सामग्री जो है आधारित, सामग्री आधारित निर्देश होगा। ऑप्शन ए वाला आप देख पा रहे हैं, यही जो करेक्ट आंसर होगा, सामग्री आधारित निर्देश, जैसा कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में दिया गया है। सामग्री सामग्री आधारित निर्देश भाषा के बजाय जो है सामग्री पर केंद्रित है। यह जो है दूसरी भाषा शिक्षण के दृष्टिकोण को संदर्भित करता है, जैसा कि दिया गया है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में। तो इसमें पूछा गया कौन सा ऊपर बताए गए सिद्धांत पर आधारित है, तो ये सामग्री आधारित निर्देश पर आधारित है। तो ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, द्वितीय भाषा के अधिगम में क्या शामिल है। यहाँ पे बताया गया है कि द्वितीय भाषा के अधिगम में क्या शामिल है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए दिया गया है लक्ष्य भाषा में विभिन्न स्थितियों के प्रति प्रतिक्रिया देना, बी है विभिन्न प्रकार के श्रव्य व लिखित सामग्री का उपयोग करना, सी है अकादमिक रूप से लक्ष्य भाषा में प्रतिक्रिया देना, डी है विशिष्ट स्थितियों में कुछ वाक्यांशों का प्रयोग करना। द्वितीय भाषा के अधिगम में विभिन्न प्रकार की जो है श्रव्य व लिखित सामग्री का उपयोग शामिल है। तो इसमें ऑप्शन जो बी आप देख पा रहे होंगे, विभिन्न प्रकार की श्रव्य व लिखित सामग्री का उपयोग करना, ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए मनुष्य जो है अपनी भाषा के रहन सहन की कोई दूसरी भाषा सीखकर अपने को सामाजिक संप्रेषण के उन क्षेत्रों से जोड़ सके जिनकी पूर्ति द्वितीय भाषा के माध्यम से ही संभव है। तो बी करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, भाषा की कक्षा में अध्यापिका ने विद्यार्थियों को पिछले माह की गई आम उद्घोषणाओं और वक्तव्यों का विश्लेषण करने के लिए कहा। यहाँ अध्यापिका किस बात पर बल दे रही है? ऑप्शन ए दिया गया है लिखित विमर्श चिंतन, बी है वाचिक विमर्श चिंतन, सी है मुद्रित विमर्श चिंतन, डी है अप्रकाशित विमर्श चिंतन। यहाँ पे बताए गए भाषा की कक्षा में अध्यापिका ने विद्यार्थियों को पिछले माह की गई आम उद्देश्यों और वक्तव्यों का विश्लेषण करने के लिए कहा। यहाँ अध्यापिका किस बात पर बल दे रही है? तो ये दोस्तों वाचिक विमर्श चिंतन पर बल दे रही है। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे।
निम्नलिखित में से कौन सा उपागम भाषा अधिगम में भाषा की बहुशब्दीय इकाइयों या वाक्यांशों की भूमिका पर बल देता है? ऑप्शन ए दिया गया है संरचनात्मक उपागम, बी है मौखिक उपागम, सी है प्राकृतिक उपागम, डी है शब्दकोशीय उपागम। तो निम्नलिखित में से कौन सा उपागम भाषा अधिगम में भाषा की बहुशब्दीय इकाइयों या वाक्यांशों की भूमिका पर बल देता है? तो ये संरचनात्मक तो नहीं होगा, मौखिक भी नहीं होगा, प्राकृतिक भी नहीं होगा, शब्दकोशीय उपागम होगा। ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों देखिए, शब्दकोशीय उपागम जो है भाषा अधिगम में भाषा की बहुशब्दीय इकाइयों या वाक्यांशों की भूमिका पर बल देता है। शब्दकोशीय उपागम में भाषा जो है पारंपरिक व्याकरण और शब्दावली से नहीं बनती, बल्कि अक्सर पहले से गढ़े हुए बहुत से शब्द समूहों से बनती है। तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से असमान की पहचान करें। इसमें से असमान की पहचान करनी है, कौन सा जो है असमान है ये आपको बताना है, ठीक है। ऑप्शन ए दिया गया है बच्चों में प्रथम भाषा के विकास के समानांतर अर्जन स्वाभाविक तरीका है, बी है अर्जन अचेतन प्रक्रिया से संबंधित है, सी है अर्जन भाषिक निपुणता के स्वाभाविक विकास से संबंध रखता है और डी दिया गया अर्जन भाषा के नियमों के चेतन ज्ञान पर बल देता है। तो निम्नलिखित में से असमान की पहचान करनी है, इसमें से कौन सा असमान है ये आपको बताना है, ठीक है। बच्चे में प्रथम भाषा के विकास के समानांतर अर्जन स्वाभाविक तरीका है, ठीक है, अर्जन अचेतन प्रक्रिया से संबंधित है, ठीक है, अर्जन भाषिक निपुणता के स्वाभाविक विकास से संबंध रखता है, ठीक है, अर्जन भाषा के नियमों के चेतन ज्ञान पर बल देता है। ये जो है असमान है, ऑप्शन डी वाला यही जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रकृतिवादी उपागम किसके सिद्धांत के आधार पर शिक्षण शास्त्रीय अनुप्रयोगों को विकसित करने का प्रयास है? ऑप्शन ए दिया गया है रोजर ब्राउन, बी है स्टीफन कैशन, सी है ब्लूमफील्ड, डी है कोविन। प्रकृतिवादी उपागम स्टीफन क्रेशन का सिद्धांत है, तो इसमें आप देख पा रहे होंगे बी वाला ऑप्शन स्टीफन क्रेशन, ये जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, स्टीफन क्रेशन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अभिकथन ए है चेतन अधिगम अर्जित व्यवस्थाओं से प्राप्त परिणामों की जांच और सुधारने के पर्यवेक्षण के रूप में कार्य करता है। कारण आर दिया गया है, पर्याप्त समय, संरचनाओं पर ध्यान और नियमों का ज्ञान, ये तीन शर्तें पर्यवेक्षण के सफल प्रयोग की शर्तें हैं। निम्नलिखित कोड में से सही उत्तर का चयन कीजिए। फर्स्ट में दिया गया है ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। बी है ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी दिया गया है ए सही है लेकिन आर गलत है। डी दिया गया है ए गलत है लेकिन आर सही है। तो इसमें दोस्तों देखिए ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसमें भी ए करके दिया गया है ध्वनि तरंगों की पहचान करने वाली भौतिक प्रक्रिया जो कर्णपटा यानी कान के पर्दे से टकराती है श्रवण के रूप में जानी जाती है। बी दिया गया है संप्रेषण के दौरान श्रवण सबसे पहले मुख्य गतिविधि है जो प्रतिक्रिया देती है। निम्नलिखित कोड में से सही उत्तर का चयन कीजिए।
ऑप्शन ए दिया गया है ए सही है लेकिन बी गलत है, बी दिया गया है ए सही है लेकिन बी गलत है, सी दिया गया है ए और बी दोनों सही हैं और डी दिया गया है ए और बी दोनों गलत है। यहाँ पे दोनों में ऑप्शन ए सही है लेकिन बी गलत है, ए सही है लेकिन बी गलत है, ए बी दोनों ऑप्शन सेम है, ए और बी दोनों सही हैं और डी ए और बी दोनों गलत हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे जो है ए और बी दोनों सही हैं, यानी जो ए में दिया गया है ये और बी जो दिया गया है ये दोनों सही हैं। तो ऑप्शन सी आप देख पा रहे होंगे ए और बी दोनों सही हैं, सी वाला ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ये ऑप्शन ए सही है लेकिन बी गलत है, ए सही है लेकिन बी गलत है, दोनों सेम दे दिया है, मगर ये आंसर नहीं है, आपका आंसर जो है सी वाला है, ए और बी दोनों सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक अध्यापक होने के नाते आपका मुख्य ध्यान किस पर नहीं होना चाहिए? इसमें से पूछा गया है कि एक अध्यापक होने के नाते आपका ध्यान इसमें से किस पर नहीं होना चाहिए। ऑप्शन ए दिया गया है विभिन्न भाषाओं की स्वीकृति, बी है सभी को एक समान समय देना, सी है उच्च स्तरीय चिंतन को प्रोत्साहित करना, डी है विशिष्ट वर्ग की संस्कृति को समुन्नत करना। तो किस पर मुख्य ध्यान किस पर नहीं होना चाहिए, ये तो होगा विभिन्न भाषाओं की स्वीकृति, सभी को एक समान समय देना, उच्च स्तरीय चिंतन को प्रोत्साहित करना, ये नहीं होगा। विशिष्ट वर्ग की संस्कृति को समुन्नत करना, ये भी होगा, तो ये नहीं होगा, यानी यही जो है आंसर करेक्ट होगा क्योंकि नहीं पूछा गया है। तो ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। भाषा में शब्दों की आंतरिक संरचना और शब्दों को रचना में शामिल करने वाले नियमों का अध्ययन किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन ए दिया गया है स्वनिम ज्ञान, बी है वाक्य विन्यास, सी है रूपग्राम या आकृति मूलक, डी दिया गया है वर्तनी विषयक। भाषा में शब्दों की आंतरिक संरचना और शब्दों को रचना में शामिल करने वाले नियमों का अध्ययन किस रूप में जाना जाता है? तो ये रूपग्राम में यानी आकृति मूलक, ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे और आज की इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। कुछ विद्यार्थी कक्षा में एक दूसरे से बात करने से संकोच करते हैं, संकोच को दूर करने के लिए क्या सर्वोत्तम उपाय किए जा सकते हैं? ए दिया गया है उन विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करें, बी है कक्षा में अनौपचारिक गतिविधियों का आयोजन कर उनमें विद्यार्थियों को संलग्न किया जाए, सी है उनके निष्पादन हेतु उन, उन्हें पुनर्बलन दिया जाए, डी दिया गया उन्हें कुछ और तरह के काम दे दिए जाएं। कुछ विद्यार्थी कक्षा में एक दूसरे से बात करने में संकोच करते हैं, कुछ विद्यार्थी हैं जो क्लास में एक दूसरे से बातें करने में जो है उन्हें वो लोग संकोच करते हैं। संकोच को दूर करने के लिए क्या सर्वोत्तम उपाय किए जा सकते हैं, इनमें से ये आपको बताना है। ठीक है, ऑप्शन ए दिया उन, उन विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करें, ये तो होगा ही। सेकंड दिया गया है कक्षा में अनौपचारिक गतिविधियों का आयोजन कर उनमें विद्यार्थियों को संलग्न किया जाए, ये भी होगा। सी दिया गया है उनके निष्पादन हेतु उन्हें पुनर्बलन दिया जाए, ये भी होगा। डी है उन्हें कुछ और तरह के काम दे दिए जाए, ये नहीं होगा दोस्तों। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड यानी ए बी सी जो है किस ऑप्शन में दिया गया है, First second third, first second third option first में ही दिया गया है, यही जो है करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों ये थे 3 फरवरी 2023 को पूछे गए हिंदी के क्वेश्चन, जिसे हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। बाकी जो आपके डाउट होंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और प्लीज़ दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.